कि नमस्कार आप देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ चंद्र शेकर त्रशूर केंद्र के तीन नए क्रशी कानूनों को लेकर गतिरोध अभी बरकरार है कानूनों को रद्द कराने पर अड़े किसान इस मुद्दे पर सरकार के साथ आरपार की लड़ाई का आइलान कर चुके हैं क्रिशी कानूनों के विरोध में आंदोनन कर रहे भारतिय किसान यूनिन के नेता राकेश टिकैत ने रविवार को केंदर सरकार को चितावनी दिया कि अगर किसानों को बॉर्डरों से हटाने जवरन हटाने की कोशिस की गई तो वह देश वर में सरकारी दफ्तरों को गल्ला मंडी बना देंगे टिकैत ने कहा कि हमें पता चला है कि प्रशाशन जेसीवी की मदद से यहां टेंट को गिराने की कोशिस कर रहा है अगर वह ऐसा करते हैं तो किसान, पुलिस, ठानों, डियेम, कारेलों में अपने टेंट लगाएंगे गौर तलब है कि इससे पहले अमरोहा में किसान महा पंचायत में BKU के राश्टी प्रवक्ता राकेश टिकैत में केंद्र सरकार पर जम कर हमला बोला था उन्होंने कहा कि जब तक सरकार तीनों करशी कानूनों को बापस नहीं लेगी तब तक आंदोलन जारी रहेगा दिल्ली बार्डर खाली नहीं हुआ है यह आंदोलन किसानों की रोटी और खेती बचाने के लिए है उन्होंने बताया कि सरकार किसानों की जमीन बड़ी कमपनियों को देने की तैयारी में है इससे रोटी भी बड़ी लोगों की तिजोरी में बंद हो जाएगी लेकिन ऐसा नहीं होने दिया जाएगा इसके साथ ही सरकार को 26 नवंबर तक का समय दिया गया है कि 20 तक समाधान नहीं निकला तो नई रणनीति का अईलान किया जाएगा है हमारे पर कोई आरोपनी लगने नामना रास्ते रोक रखें ठीक है है हम भी दिल्ली चलेगे अपने ताम जाम लेगा पहले पहले भी अट रहे हैं कोई आदी में अशा नहीं है कि जो मुझे फरकर से मेरेट से आपार से चलारों दिल्ली ना गया हो ठीक है रारास्ते हमने रोक रखें यहां वो आज भी लोग आ जा रहें जब यह एट जाएंगे क्या होगा तो उसके बाद में अपना ब्यान देंगे यहां परसासन का यह पता चल रहा कि चेड़ खानी कर रहा यहां पर जो टेंट लग रहे उनको जैसी भी जाया का उखा करने की कोशिश कर रहा है वह यहां पर खौड़ागा तो गामवाले अपना मंडियों में तो दान और वो फसल बिखती रही अपना थानु में डियमी के मापे मापे लगा होगे टेंट अपना मापे लगा लगा लगए किसानों को बॉर्डर से अगर जबरान हटाने की कोशिश हुई तो वह देश भर में सरकारी दफ्तरों को गल्ला मंडी बना देंगे किसानों को अगर बॉर्डरों से जबरान हटाने की कोशिश हुई तो वह देश भर में सरकारी दफ्तरों को गल्ला मंडी बना देंगे किसानों को अगर बॉर्डर से जबरान हटाने की कोशिश हुई तो वह देश भर में सरकारी दफ्तरों को गल्ला मंडी बना देंगे तो इस मुद्देवर चर्चा करने के लिए हमारी सही होगी हमारे साथ निजरूम से मुस्कान मुस्कान यह जो बयान लगातार राकेश टिकैट के आ रहे हैं सरकार को कहीं एक जो कोशिश है आकर्षित करने की या सरकार को अपना प्रण बताने की उसमें कामयाभी मिल नहीं पा रही है कि लंबा समय हो गया है बिल्कुल त्रिशूल जी देखिए अगर बात करें किसान अंदोलन की तो पूरे ग्यारे महीने से उपर हो चुके हैं और ज़्यादा दूर नहीं है जादा समय का अंदोलन ब्रिटिश काल में चला था उस समय जब किसानों की भूमी उनसे एक चीनी जा रही थी उस समय अंदोलन चला था और उतना ही लंबा अंदोलन अब चल रहा है क्योंकि दोहरा रवया आंपर खुद राकेस्टिकैट काई देखने को मिल रहा है चाहे वो समय किसान मोर्चा हो चाहे वो भारते किसान यूनियन हो किसानों के जितने भी संगठन है उन्होंने जिस तरीके से कोर्ट में अपना बयान दिया था कि हमने रास्ते नहीं रोके है रास्ते दिल्ली पुलिस ने रोके है और प्रशासन ने रोके है बेरिकेट्स लगा कर उन्होंने ही रास्ते पर अवरूद लगाए है ताकि आवा पिरवाद से किसारों के टेंट हटाने की कोशिश की तो वो तबाम सरकारी दफ्तरों के बाहर अपने टेंट लगाएंगे और गल्ला मंडी बना देंगे हला हूँ ही करना है आपको तो आप एक जगा बैट कर कर सकते हैं आपको ये तरीका पता होना चाहिए कि आप सरकार को किस तरीके से प्रभाविक कर सकते हैं और किस तरीके से जो आंदोलन को आपको जिस समस्या का समाधान चाहिए आप वो समस्या का समाधान ले सकते हैं लेकि कल ही मतदान हुए है इलनाबाद में वहाँ पर भी उससे पहले किसानों की एक मांग थी कि अगर आपने किसानों के समर्तन में स्टीफा दिया है विधाएकी से तो वहाँ आप किसान उमीदवार खड़ा करें यहीं से पता चलता है कि कही न कहीं सियासत यहाँ पर किसलिए हो रही है सप्ता का सियासत यहाँ पर कही जा सकती है और राकेश टीक है तो खुद कई बार कहा चुकी है अला कि उन्हों ने ये कहा कि वो चुनाव लही लड़ेंगे लेकिन तमाम जो चीजें हैं वो सियासत की और सिद्धे तोर पर इशारा करते नजरा रही है अब भी यही हो रहा है दोरा रवया इनकल देखने को मिल रहा है लेकिन सरकार से अभी तक 11 दोर की वारता हो चुकी है और इन दोर की वारताओं में एक बार भी नतीजा नहीं निकला है उसके बाद आप ये क्या रहे हैं कि सरकार आपसे बाच्चित नहीं करना चाहती अगर हम देखें तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं देखिए आपको अगर समाधान चाहिए अपने समस्या का तो कुछ कंप्रमाइज आपको भी करना होगा और कुछ सरकार को भी करना होगा कहीं आपको अपना समर्थन जताना होगा कहीं सरकार को लेकिन सरकार अड़ी है कि ना तो किसान जो है य होगी कुछ समस्य की सरकार की हल होगी और मिल जूलकर इस समस्य का समधान निकाला जा सकता है लेकिन समधान निकालने की और बाच्चेतिया पर हूँ ही नहीं रही है आप इतने लंबे समय से बैटे हैं आपको साल हो जाएगा साल के बाद आपको छे महीने और हो जाएंगे, साल और हो जाएगा, दो साल, तीन साल, समय कितना निकलता रहेगा, आप अपने आंदोलन के चक्कर में पूरे जनता को तो परिशान नहीं कर सकते, तो यही सुप्रीम कोट ने भी कहा था, कि आप आंदोलन करिए, आंदोलन का प्रदर्शन की जो जिम्मेद प्रदर्शन करना है, आपके प्रदर्शन से आम जनता को परिशानी नहीं होनी चाहिए, लेकिन आम जनता को यहां पर परिशानी होती नजर आ रही है, अभी जैसे ही दिले पुलिस ने बेरिकेट साटाने शुरू किये थे, चाहिए वो टिक्री बोर्डर हो या फिर गाज रास्ते हैं वो खुल जाएंगे और इन रास्तों के खुलने से जो लंबा समय तै करके जाना पड़ता था, लंबा रास्ता तै करके जाना पड़ता था, वो अब वापिस से पहले ज़ज़ा हो जाएगा और आम जरता की समस्या जो है उनका कुछ समधान होगा, जो जनता पिस रही है, वो कैसे सही साबत होगी? करें, ऐसा कोई व्यक्ति या ऐसा कोई विचारधारा कहीं दिखती नहीं है, और अगर यह नहीं दिखती है, तो यह बहुत बड़ी कमी है, फिर यह आंदोलन किस दिशा में जाएगा, या केंदर सरकार कैसे पहल करेगी, या वो बीच का व्यक्ति कौन होगा, जो इस पूर का निफा सकता है, लेकिन विपक्ष क्या कर रहा है, मातर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए किसानों के बीच में जाते हैं, आप कहीं भी देख लीजिए, जहां पर भी आप कॉंग्रेस की अगर बात करें, क्योंकि अभी मुख्य विपक्ष के रूप में कॉंग कॉंग्रेस ने वहाँ पर एक बार भी नहीं बोला, लेकिन जब लखीमपूर के घटना हुई, तब कॉंग्रेस इतनी सक्रिया हुई, जितना कोई और विपक्ष सक्रिया हुआ ही नहीं, अच्छी बात है, आप किसानों के समर्तर में हैं सक्रिया है, लेकिन पहले अपने ग जब आ रहा है, जाए फिर वो किसान हो, जाए फिर वो बीजेपी सरकार हो, केंद्र सरकार हो, दूरों में हटधर्मिता हैं, पहल करने को कोई भी तयार अविपक्ष को इसमें भूख्र निभानी चाहिए थी, लेकिन लोग सभावज और राजसभा का हमने पूरा सदन कारवाई देख ली एक बार भी किसानों के समर्थन में वहां पर विपक्ष ने बात नहीं उठाई थी कुछ लोग थे जिन्हों ने बात उठाई लेकिन पैगासस का मुद्धा उस समय इतना जादा सक्रिय हो गया था इतना जादा विपक्ष उसको एहम दे रहा था कि किसानो का मुदा कहीं लेकिन उस पीछ दब कर रहे गया और यह इसी वजह से आपको याद भी होगा जब किसान संसद बी चल रहे थी जब लोग सब्हा राजह सब्हा की कारवाई थी तो किसान संसद भी वहां पर किसानों ने शुरू की थी पास में ही और वहीं पर जब किसानों ने कॉंग्रेस के लिए एक निंदा प्रस्ताव विपारित किया था और इसी वज़े से वो प्रस्ताव था क्योंकि कॉंग्रेस जो है वो किसानों की आवाज नहीं उठा रही है इसी वज़े से बाद में मन जो सांचा करने के लिए मना कर दिया गया तमाम विपक्षी पाचनीती इतनी बड़ी कैसे हो गई कि आपको आम जनता के मुद्द ही दिखते नजर नहीं आ रहे हैं बिलकुल मुस्कान बहुत अच्छी बात कई आपने बहुत धन्याबाद आपका किसान आंदोलन में जो एक सबसे बड़ी बात यह है कि अब एक लंबा समय जो हो गया है किसान आंदोलन को चलते चलती अब हरेक आंदोलन में अगर हम हम आप अन्ना हजारेक आंदोलन देखेंगे तमाम आंदोलन देखेंगे तो कहीं एक कोई बीच में एक वारता करने के लिए को एक व्यक्ति को प्रमुख बनाया जाता था और हर पार्टियों में ऐसे व्यक्त का काम करते थे वह मद्यस्त कहीं नजर नहीं आता है लेकिन शायद केप्टन अमरंदर के जो केंदर से एक जो ट्यूनिंग हुई है तो शायद हो सकता है कि आने वाले दिनों मैं केप्टन अमरेंदर सिंगी वह मद्यस्त के रूप में स्थापित हों लेकिन अभी फिलहाल कुछ नजर नहीं आता और टिकेट लगातार अपनी बात रखते हैं अलग अलग तरीकों से रखते हैं और केंदर सरकार का ध्यान आकरशित करने के लिए तमाम तरह की धंकिया चेतावनी प्र रवया हो गया है और इस रवया से शायद दूरियां बढ़ रही हैं कम होने की बजाए यह सबसे चिंता जनगविशह है कि और इसी चिंता को अगर हम जमीनी इस तर पर देखेंगे तो वह लोग जो सोचते हैं कि इतना लंबा अंदूलन अगर चला है इतने लोग अगर संगठित हुए हैं तो कहीं न कहीं कोई रास्ता निकलेगा लेकिन सबसे बड़ी बात रास्ता लंबा होता जा रहा है लेकिन समाधान, समाधान छोटा होता जा रहा है, समाधान निकल नहीं रहा है और बीच में एक जो मध्यस्त, ताकि लिए जो एजेंडा तयार होना चाहिए, वो एजेंडा भी शायद नहीं है उनकी अपनी हद्दर्मिता है, इनकी अपनी हद्दर्मिता है, दोनों ही पक्चों की हद्दर्मिता की चलते जो चीजे हैं वो बजाये ठीक होने के खराब होती जा रही है करने के लिए जुड़ चुके है क्रश्चिंजू कॉंग्रेस से और राजेंदर यादव भारती किसान संगठन से और बीजेपी से देविंदर प्रमुख लुक आप तीनों का स्वागत एन भी पर के लिए कि कौन जी यह जो आंदूलन छल रहा है एक जब आपकी सरकारें हुआ करती केंदर में बहुत सारे अंदोलन इस देश वह हुए त Dieses कि भ्रूमिका होती थी वह मद्यस्थ कहीं नजर नहीं आ रहा है अगर नजर नहीं आएगा वो मद्यस्त और लगातार दोनों अलग-अलग दिशाओं में बढ़ते जाएंगे तो यह समाधान कैसे निकलेगा क्रश्ण जी आवाज मिल पा रही आपको मेरी राजेंद्र यादव जी मेरी आवाज मिल पा रही आपको राजेंद्र जी मद्यस्त की भूमिका हुआ करती ती राजनीती में सरकारों में और वह मद्यस्त कहीं नजर नहीं आता लगातार एक दूसरे की तरफ से चेतावनिया जारी होती हैं तो यह समाधान निकलेगा कैसे आखिर पारटी की जो हड़ थर्मेटा है और तो एक तरीके से यह सॉसंब करने तो उससे इनका कोई कहीं दीखाई देता हैं कि एक कि तरफा जाना चाहते हैं देश्कों कि इनका कोई उरोग ना करे यह जो करते रहे वो उसके लिए अच्ऽता बोले तो ऐसा तो इसे अपभ नहीं किसान क्या मदव्यु था जो शीड भारबार नेकल्श लिखता है कि हम भात करने के लिए त्यार है वो पार वनारा सदेपने होतनी मिंतषिस टेस्टा के स defense उने को हुए क्षानय जो है की सब्सकर Hamilton a snack day یका में निक्ता करने मुपमजेशा जाए कि री जई राजनीशिक सब्ती है बड़त करने की बास करने की बात रहे हैं तो कैया कोई मत इश्ता करें थिकाई गराय नहीं कंऽिकह सब भार थे कि अपने पन project work , oh बिल्कुल बिल्कुल देवेंदर प्रमोग जी यह जो एक लंबा एक डेडलोग आ गया है और परिवार होता है देश पूरा परिवार होता है घर में नाराज होता है पक्ष समर्थन में होता है लेकिन आप चुंकि केंदर में बैठे हैं तो कोई ना कोई रफ्ता निकलना चाहिए इसमें देखिए चंद्र सेकर जी इस बड़ा चाहिए बीच निकल कर वह मजड़ेश्टरता को लेकर पाद मजड़ेश्टरा कौन करें और आपने इसमें सुरू से ही मैं देख रहा हैं आपसे दो मिनट से इसका मैंने सुना हैं और आपने बार बार कहा और जो साथी बैठे हैं किसान संग्थन से हमारे राजिंदर जी उन्होंने चर्चा की है कि आखिर करे कौन तो में एक चीज आपको दोराना चामगा की लंबे समय से लगबग एक वर्ष का समय बुरा और लिया और इसमें 12 दोर की वर्षा भी हुई है 14 दोर की सक्षेज वर्षा रही है दोनों तरफ से सुना गया है और जब मजटर सा बनी नहीं और कोई बात दोनों तरफ से जब कह रहे हैं आप हटजर्मीता अपना रही है तो भारती जंता के कैबनेश्ट मनिस्टर नरंदर तोमर जी जो किर्शी मंत्री हैं उन्होंने स्वेम बहुत भर्तक्त परियास किये जब वो काम्याब नहीं हुए तो वड़ी बात यह है कि माननिय सुप्रिम को जखल दे रहे हैं कमेटी का एक गठित करने के बाद कमेटी गठित हुई और कि सुप्रिम कोट की बात को नकारने का काम किया और बड़ी बात जब हुई जब गठित महामारी कोरान काल के जारान सुप्रिम कोट ने टेड़ वर्ष के लिए यह भी सला दी कि इस कानून को वोल्ड पर रग दिया जाए और इस ती सामय स्थांध होने के बाद इस पर चरच यह तो देवेंद्र जी अगर यही और सोच बनी रही तो फिर लगता नहीं है कि यह अलग अलग धारओं में चलता रहाइए कुछ जून जी और यह आवाज में तूंपा रहे हैं क्रसुछ जी आवाज शुन पा रहे हैं तो रजेंद्र जी अगर मैं देश्टर प्रभुग जी की बहले बात में आगे बढ़ाना चाहता हूँ जी मानने सुप्रीम कोफ ना इस कमेटी बनाई थी वह कमेटी अपना आती चली गए उनके उपर आख्टेश लगे वह आख्टेश लिए लगे क्यों कि तीन दिर पहले कमेटी बनने से तीन दिर सब्सक्राइब बनाने वाले कौन थे उसको हम लोगे नहीं बनाई राजिंदर जी दुरस कर देता हूं आपकी आदास के लिए वह हमें नहीं बनाई अगर आप ऐसे बात करेंगे तो कैसे सुन पाइंगे अगर आपकी तरफ से मारी नियुक्त है यही हो रहा है इसमिन के अंदर नहीं आप इसपर आप इस पर आप इस पर आप देव इंदर जी आपते तेंगे आप निया देवेंदर जी आप लोगत तरी नव्त निया बना है देवेंदर जी चला के अपनी बात नहीं रखी जा सकती तो आप सुन लिजे हम डिवेट कर रहे हैं अप सुन नहीं आप को चुछ कहना है कहीए एक एक करके सुन लिजिए बात को ने कैसे सुन्नों कर एक बात नहीं थी आप रहे हैं वह सर्कार को याप लिजिए अवरेंदर जी नहीं लगता कि इस्ता को ना राज की जिम्हात है आप लुड़ेंगा जाओं आप लिए आप लगता कि लिए पार लीया हैं कर वाले कर नहीं हैं आप लुड़ेंगे लिजा म आप परिवार की अगवानी कर रहे हैं तो आपको थोड़ी गंबीरता रखनी चाहिए अगर अगर आप शांती और गंबीरता बनाए रखेंगे तो सुनने पक्ष को दूसरे पक्ष को अगर आप शांती नहीं रखेंगे तो फिर रहे हैं राजेंदर रियादव जी राजेंदर जी राजेंदर जी आप अपनी बात रखिए देवंदर जी के सामने हम उसे सवाल पूछ लेंगे मैं आपकी बास आगे बढ़ाता हूं दे इंदर जी राजेंदर जी राज चाहता हो कि मानले सुप्रीम कोट को हम लोग गलत मानते हैं अजिसों गलत नहीं कहेंगे तो इसे लिए क्या क्या होगे आप अप मेरी अगले अगले अगली बास तक उपर जादा ही नहाराज हो जाओगे तरह नहां पर आप तो बचाता हो जो पारिश हो गया अगर आप सरकार में बैठके भी घंबीरता नहीं रखेंगे तो ठीक बात नहीं रखती है लेकिए आप जो डिबेट करा रहे हैं जी जंद्रसेकर जी मैं आपके संध्यान बनाना चाहूंगा मुझे पता नहीं आज पहले सामना हो रहा मुझे आप कैसे कितने बढ़ेंग करें नहीं मैं कुछ बढ़ा नहीं देखना ग्याना आपको क्यों लगा यह आपको क्यों लगा क्या हम संभाद करने के लिए सोतंत्र नहीं है आप संभाद करने के लिए सोतंत्र नहीं है आप क्या यह बताएंगे कि हम संभाद करने के लिए सोतंत्र नहीं है तो आप संभाद की परिभादा आप ज्यानते होते तो सुप्रिम कोड का नाम आते ही उनको गरीमा बताते हैं और वह दोबारा दोड़ा रहे यह फिर परावर के चाइना कोड को मानते है एंगलेंड को कोड को मानते है उसका बता दे उसका धीन बात करें तो अगर देवेंद्र जी मैं आप पूझने चाहता हूं चंदर रहे हैं आप एज्ञान कर मुझे समझा यह वात नहीं देखिए कि अब बात नहीं सुनेंगे तो कैसे होगा कि अगर आप बात नहीं तो कैसे होगा बताई है पूरा विश्वास है हर हर व्यक्ति का विश्वास है और यह राष्ट्रवाद आपके खातिर नहीं है राष्टबाद सब राष्टबादी यह इस देश में जब वो सवाल पूछ रहें आप उनका जवाब देदेना हम गाली दिलबा रहें क्या जब हम उनसे सवाल पूछ रहे हैं देवेंद्र जी शांती से गंबीरता से मेरी बात सुननेंगे आप अगर हम उनसे सवाल पूछ रहे हैं तो आप जवाब देजिएगा तो यह जवाब तो आप उन्हें दीजिए हमें क्यों दे रहे हैं नहीं नहीं हम किसी का समर्थन हम किसी का समर्थन नहीं करते हम जन्ता की बात को जन्ता तक पहुचाते हैं हम लोगतंत्र में विश्वाद रखते हैं अगर कोई बयान आया है तो उसका पक्षी जानना चाहेंगे अगर कोई सवाल है तो उसका जवाब तो जानना जरूरी है ना सवाल ही तो करोगे ना कोई ऐसी बात कहीं नहीं है आप इतना नाराज हो रहे हैं आप वह पार पर जबार ने दीजिए कि मुझे विश्वाश और पर विश्वाश नहीं है तो आप उनको रोक दीजिए हम उनको रोक रहे हमने सुनी कांव कि अपने बीजिए हर्धान के खिलाफ विल्कुल आप गलत कै रहुं है आप बिल्कुल गलत के रहे हैं हम सिर्व at रखते हैं हम सवाल पूछते हैं उसका जवाब देते हैं है अब अब जवाब देदी जिए जो राजेंदर यह रहे दे ते जिए जूब गरे मांगने चाहते हैं और यह चाहते हैं कि यह सवाल था अब यही बात है आप इतनी देर से चिला रहे हैं और क्या सवाल तब पूछ रहे हैं इस प्रिम कोप को गाली दुवा दो रहे हो आप जब उसको विश्वात ली सुप्रेम कोट में अभी अभी लेग बिल्कुल आप हमारे साथ बने रही है कि लेते हैं छोट कि अगरे आपका हम चलते हैं अपने महमानों के पास क्रश्ण जून जी मेरी आवाज सुन पारें आप इस नूज को क्रश्ण जी यह जो आंदोलन चल रहा है एक बहुत सारे जो आंदोलन हुए हैं तो एक सवाल निकलके आता है एक मद्यस्ता होनी चाहिए पंचायत इस तर पे तमाम चीज़े जब बिगड़ जाती ती तो मद्यस्तों की भूमिका होती थी वह मद्यस्त कहीं नजर नहीं आते हैं और लगातार अपनी अपनी दिशा में सब वहे जा रहे हैं तो यह कैसे समाधान इसका होगा देखे देश एक तरह से ताना साही की तरह बढ़ रहा है और जिस तरह से बीजेपी के लीडर है एक सरकार बीएव कर रही है ते बिल्कुल ताना साही और एगोसी पे अपातकाल की तरह बढ़ गया है नहीं तो आज तक के इती हास में कभी ऐसा जिना बूरे अंग्रेट ही तो जांटी भी कर देते तो पासित किजिए लेकिन ये तो गोरे अंग्रेटों से भी बूरी तरकार आगई कि इन्नों सिर्फ लग्ष संचर के तारे किसी भी तरह आवाज गमाओ किसानों को खालिसान पहाएं, पाकिसराने में जाओ, जिस अब मच्दूर को खालिसे लगाँ जिर्फ फिर्फ लडाने काम से छित्स अड़ने काम पाही तर्व करने काम है कहिंपिर दहन तर्वर्ट है कहिं कर दृदिदो करस्कार दे से कचे कर और कमीने काम सी नगए करना करना नहीं यह तो सब आपने आरो पर यह लगा दिये लेकिन हम जो बात कर रहे हैं कि मद्यस्त ता कहीं होनी चाहिए और सभी पक्षों को एक और सवादानमांतुयांतिया कर लोन किसाल को रहनाज कर दो किसाल को गड़न को स्व definis당 कर दो का है नहीं से ल-, हैं के वन्क कॉनना यह छोड़े, किसाल पर दो सह्ता में होजorden है कि राजांद्र याद्र आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं राजांद्र जी आपके वकील ने दुस्यंत दुवे ने कहा कौर्ट में के बैरीकेडिंग पुलिस नंहीं ने लगाए ते तो आप दुझ कि बना दिगा अब प्रवेरिकेटिक हटाए तो एट इस हैं जो नहीं जो आगे चले जाएंगा नहीं जो आगे जाएंगा नहीं जो आगे पातकर रखाया तो द्वार फोटों चले जाएंगा अब देखिये अब देखिये आप उसी धारा में अगर आप पीना उसी धारा में चलेंगे तो हमारे बात करने का तो सब्सक्राइब आप से सुनिये आधे घंटे तक आप इनको बोलने ते रहे हैं आप बोलिये बोलिये अन्ना दोलुट इनका बड़ा अंदोल जिवादों के इनको फ्रोवड था हूं कैग ने जो अपने विनोध राय सिचना फर्ची आदमी इस इसने लिखते हैं वाप पिमांगी आभी दो दिन दि बड़ा को सब्सक्राइब अब राजंदर यादव जी सवाल पूछ़ लें राजेंद्र जी आपके वकील ने कहा कि पुलिस ने वैरिकेटिंग लगाई थे हमने नहीं लगाए थे तो आप वह पुलिस वैरिकेटिंग हटा के रास्ता जन सुलब के लिए खोड़ रही है तो आप क्यों कह रहे हैं कि अब हमारे उपर है अब है अब हम देवेंद्र जी देवेंद्र जी बढ़ी शांती से आप से सबाल पूछना चाहते हैं कि क्या अरिवार में बहुत सारी चीजें कोट में चली जाती हैं सब हो जाते हैं लड़ाई जगड़े क्या कोई ऐसा रास्ता नहीं निकल सकता कि मद्यस्तता हो और चीजें सब्सक्राइब करना चाहता हूँ ने अनस्ता ने जो बता जी कि सब्सक्राइब ऑचेंरीस 2014 लोगों का लगबग 40-40 के बीच का डेप्टेशन तैयार हुआ कैई बार उन्होंने माने ये कैबिनेट मिनिश्टर किर्शी मंतरी नंदर तोमर जी से और कैई वारता की और कैई वारता की और कैई वारतां में जब धिक्कत आई कुछ टिकेज जी की दिक्कत आई कुछ बोर दो है नेताओं की दिक्कत आई तो लगबग उसमें से अपसी से ज़्यादा संगठन सरकार किताथ आकर खड़े होगे कि हमें ये कानून पसंद है हम इसी सीज की मांग करते हैं ये बात MSP की दोरा ही गई और जब MSP की बात आई तो सरकार ने इसपश्ट कर दिया कि जैसे आपके आउस पर चर्चा कर लो और जब सरकार चर्चा है MSP पर सुरू करने की लई और लगा सथाकित नेताओं को किये तो समझो तो होने जा रहा है उन्होंने एक ही आवाज निकाली कि हम तो इस तीने काने कालून को रज़्द करने की बात करते हैं तो जो संभव नहीं च भी तभी नहीं जारे खालीस्टानी पाकिस्तानी नहीं करिशनी का काम वह हो था जिर्व और फिर्दी केस貝 जाकर लाल किला पर मुख्मन्त्री यह कहते हैं कि सद्दूब अभ्ष मंत्रीन का कांड करें पंजाब का तो आतमकवादी और लागा सकतनाए और चिंदू ने ही जाकर यह चर्टा की पाकिस्तान में यह अजय को बयान है आपको दोर्टे ने चाहता हूं पर कांडेस्टे के कांप होने के लिए समझाने ने चाहता हूं कि कांप होना बताते हैं और साट वर्ट के सबूत भी एक आपिस करते हैं कि इस तरह से आपने पारिस्तान बॉर्डर को इरां अपर आपको देविंदर जी एक रसंजू कुछ कह रहे हैं और सुन लीजिए क्या कहना चाहरे है पर आप लिजिगा मैं एक दिस के लिए सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहा हूं इस पार दिए अर्मेंदर जीग भूंद्री हो दे हुए के रहे हैं पंजाब की सीमा पाटिस्तान के लगी हुई है और सित्कों के सब्सक्राइब पंजाब में तो अधर देश्ता होगा यह आप दरफ्ताया हुआ है और मेडिया के बाच्छाब है इस तरश्ता पीजिए ह संण इडेविद्र प्रमुक्त जो आरोब थे उनका है जो अपर जिएओर गाये और जवाब दे रहें ते क्या बोल रहे थे क्योंकि उससमें बहत जारीति लगातार मॅक्पे सुण रहे हैं जवाब दे सकते यह जवाब मैं यह देना चाह रहा हूँ, कि किसानों की बात सुनी जाए, इनका समाधान निकाला जाए, एक साल हो गया इन लोग, बज इन लोगों को बैठी हुए, इनकी पारिटी के लोग, इनको कभी खालिश्पानी बताते हैं, कभी मावाली बताते हैं, जवाब देजिए, आप जो सवाल पूछ रहे हैं, उसका जवाब दे दीजिए, कर देता हूँ, चंदर सेकर जी, जो हमारे मित्रे ने आवाज उठाई है, कि खालिश्पानी पाकिस्तानी, सबसे पहले इनके संग्यान में लाने के लिए कि, जो पंजाब के मुक्मंत्रियं कांग्रेस का बड़ा शेरार बड़ा ना, अर्मेंदर सिंग्जी ने कहा, केप्टन ने, कि ये जो कांग्रेस ने परदेश अद्यक्त बनाया, नवजो सिज्जूगों पंजाब का, इसे सीमा खत्रे मागे, और पाकिस्तान से खुला रास्ता बन चुका, अगर मुख मंत्री चैंज भी कर दिया, तो उसकी बात का सवाल का जबाब देना चाहिए था, ये ही तो जवाब चाहिएं, ये ही तो जवाब शनता मां रहिए है और जब जवाब आप से मांग रही है और जवाब आप देने की पोजिस्चन में नहीं है, तो आप किसान की होड में भरी जिंताय क्राटी से क्या लड़ोगी आपका इस्तित्र खतम हो खुक्ता आधी अतरी में हैं अगर कहीं बाज करें अगर आप चंत न्य कर चन जाईनेはमें सब्सक्राइक है, रिमाइ में विहान कि आ टेका की जाकर अगर बहुं भी देख जा अट्यों कि जास्टरियारत हैं कि आप पर लेकिचाद नहीं कराते हैं और किसले के सम्माल करते हैं प्रसिट नहीं है तो इस देरियु तो पुसेलीजिए मनने दुर्दी दोसेली जिए और ये से क्मच्णी होगी यादा कुरांसे लिए अगर आप ऐसे करेंगे पैसे सुन लिजिए आपको यह याद है करते में सबसे पहले विदानसभा में दिल आके और इनों भी लोगो खैंसल किया था आपके राजये पाल ने जो आपकी बिजयती के दवरा पोइंट किया हुआ है पुछ राजये पाल ना अरे सुनो यार अरे सुनो तुनो तुनो अरे सब्सक्राइब कर देखें ना वहां तो आपके देवेंद्र जी बात चल रही किसान आंदोलन की बात चल रही है मद्यस्ता की बात चल रही कुछ और बात कहां चल रही है कर दो मद्यस्ता के आओ ना सरकार बुझाये वही बात कर रहे हैं और मुद्य पर आना नहीं चाहतें पार्टेशेंटा पार्टेशेंटा है। हमारे प्रमुक्ताप करना राद हो जाएंगे इनी की पारिटी के दूरा बनाए हुए राजिपाल है और उन्होंने कितनी बारे में क्या कहा है उस बाद सभी इनको द्याना करना चाहिए पूच लेंगे देवेंदर जी से वरुन गांदी ने क्यों समर्तन किया है यह सब पूचने दीजिए उनको बोलने तो दीजिए आप आँ जी आप पूचने के आए ढई क्याएं ब्रढ़ा जन्हों तो अबे पूचने कृटी दोगारी कि लिए इसका gramने जैसके क्ति होने की तो में पातले के आए ऊगे घृत म dated और जिंद करता शुचिए नारंद की वात करता है आज भी कहता है कि मुझे आज तक ये समझे नहीं आया हमें यही नी मीदिया के अच्गार, इस्से बड़ा दुरगा के दिंशना, और क्या होगा जो किसाने दर्द की बात करते हैं और बाद आके घिटोले उटाते हैं मजाब उडाते हैं कि हमें आज तक पता ही नहीं चला कि बीच के अंदर काला क्या है यह अपने आप में समसे ज्यादे गलत है ऐसे लोगों के बीच में पॉच्छा करने के लिए आएगा जो आदमी ज्यारतवर की बाता करता है और कहता है कि हमें पता ही नहीं इसके अंदर कमी क्या है और एसे लोग नासे कि मद्बस्ता कहिते हो अब सवाल पूचले राजेंद्र यादव जी आप रहें शांत तो सवाल पूचले देवेंदर जी एक तो वारुन गांदी जो बो जी बोल रहे हैं मैं स्वागत करता हूं और मैं भी बोलता हूं मैं किसान का बेटा हूं किसान की परश्ट भूमी से आता हूं जिस दिले से राकेश टिकैत है जिस चेतर से राकेश टिकैत जी है उस चेतर से मैं भी बिलाउं करता हूं पाश्मुत्तर प्रदेश का निवास किसान से ना जुड़ी हो तो कोई साबिती नहीं कर सकता अपने आपको कि उसका संबद किसान से लिए लड़ाई किया है पिंदू क्या है जर्चा क्या है साथ मर्सोस है जो इस बिल में खम्या अरे देवेंदर जी आप यहं वरुण गांदी यह संहरतने जानना चाहिए लिए बढूसो रेखाए थैसक्रार मेरी देटा हूं जरूरत है तो मेरे पसंद करेंगी आप पहले आप मान रहें कि आप रहें कि यह रहें सब्राइंदर चुप रही है का आप मान रहें कि सुधार की आवश्क्ता है सुधार के साथ खड़े हुए है और कहते की कॉंटेक्ट फार्मिंग से लेकर किसान बिनने एमेफ़ पी तक का जो कारिये है वो बहुत स्तांदार है बोरह में बंजूर है बात इतनी देविंदर जी बात इतनी जूर पकी जाएगी चाहे चुनला के बोली चाहे चाहे भीरे बोली जाए आप इस तरह दवाब में लेके आप ने जो हमला वोला है आज इस दवाब में लेके ऐसे चलता नहीं है देविंदर जी लोगतंत रहे सबकी बात सुननी समझनी और कहनी पड़ती है आपने सबको एक कटकरे में खड़ा कर दिया मैं तब इस पर पूछ रहा हूं देविंदर जी वरुन गांदी क्यों समर्थन कर रहे हैं वरुन गांदी क्यों समर्थन कर रहे हैं वरुन गांदी की बात मने दोरा भी आपने अच्छे से नहीं सुनी हो तो भी सुनी जिए वरुन गांदी नहीं बहुत भारती दिंता प्राइटी के भी इस प्रस में खड़े थे कि जिस बिंदू पर चर्चा करनी चाहें किसान भाई चाहते हैं अब देविंदर जी एक बात पूछले शांती से अब अगर चंदर शेकर नहीं हमने ये बात पूछ लिए आपसे कि क्या मध्यस्तिता नहीं हो सकती मामले कोट में चले जाते हैं लेकिन पंचायतें बैठती हैं देश में आप जमीनी इसतर किसान परिवार से आते हैं तो आपको पता होगा जो गाउं में फैसले हो जाते है हैं वहां सभी पक्षोग जुकना पड़ता है तो पंच बड़े नहीं होते हैं तो हमने क्या गलत बात कर दिया आपने ऐसे थोड़े होता है सेविंद्र जी सवाल पूछा जाता है मेडिया आप मेडिया को बहुत ज्वाब में नहीं ले सकते सवाल कुछना पड़ता है तो पाने पलवादी कि पाने कर सकते हैं पाने पूलवार प्रस्टार जी पाने प्रस्टाष की बाता है क्या लगता है कि लंबा समय बीच जाने के बाद कहीं कोई एक ठैराव आएगा इस तरकार बोड़ की बत है को तुम कराओ जब चाहें जैसे आए आप करा सकते हैं गलत बास नहीं बिल्कुल बिल्कुल आपने कह दिया अपना पक्ष रख दिया बाकी दो लोगों का पक्ष भी सुन लेते हैं देविंद्र जी कि आज आप चाहे हुए आपकी परफॉर्मेंस जोड़ार है बहुत क्रिस्ण जी क्रिस्ण जी इतना लंबा चल रहा है कोई ठहराव की उम्मीद है कहीं ठहरावा सकता है कि आप सब लोग जाजम पर बैठ जाएं देखे मैं आपको थोड़ासा कहना चाहूँगा जिए गांडी जी उनीस सो पंदरा में अफरीका से लोटे और उन्होंने देश के आजाती के लिए लड़ाई सुरू करी तो अंग्रेजयों के रहां में सुर्ज नी दूपता था उवह भी अपने आपको तुरुम खा समझ लड़ाई लंदी लड़िंगी पड़ी लेकिन तशी साल की लड़ाई के बाद देश आजाद हुआ और आज यहां तक कॉंग्रेस पार्टी लेके आई तो अलग बाद है कि इन्होंने सब कुछ बेड़ा गरक कर दिया धीज़ेपी ने साथ साल कर आज में 70 साल का कमा हुआ बढ़ सब कुछ बेत खर जाला था एसी बात लीयर किसान वह अगया है तो दो के अधली के लेनाए नी기도 कि बीदा है बेत वेकिन आजने फ वही बेड़ाइके लरग एक। पाही चाताता हुए, बैटे हुए हैं, तो किसान विराधरी ऐसी विराधरी जो हार नहीं सके ह crest कर ना पड़े किसान विराधरी किसान की वह बागदे कर ल instincts कर आपकी तो आपको याद होगा भूमिय दीगंड बिल कोंड़ेश लाके गई थी उप्ये में 2013 में अगर वह भूमिय दीगंड बिल पास नहीं हुआ होता तो आप ये थारी जमीन बड़े उद्यवक्तियों को नाम करा तो क्यों होते हैं अब इनको उस्त्रे डारे के दभी काले कानूनों के दवारा कब्दा करने काम किया है मेरा आपके चैनल के माधन से बीजेपी को चेता हुनी है या तो सुधर जाओ इन पीन काले कानूनों को वापिस ले लो इतुए किसान बिराच्व को है जो बंदर जमीन को हल चला के उसमें सोना उगाती है बिलकुल क्रश्ण जी देवेंदर जी और राजंदर यादव जी आपका डिवेट में जूड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहराल अरब बास चल रही रास्ता निकालने के लिए रास्ता निकलता नहीं और बहस लगातार लंबी होती जाती है देखना है कि आगे कैसे इसका समाधान निकलेगा बहराल ताजातरीन खबरों के झाल झाल